कौन कहता है कि आसमान में सुराख नहीं हो सकता, बस एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। हाय, नमस्कार, प्रणाम, मेरा नाम है आरजे बरखा और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं draupadi murmu जी की। हर किसी की लाइफ आसान नहीं होती है, बहुत सारे उतार चढ़ाव, अप्स एंड डाउन्स, प्रॉब्लम्स, परेशानियां लगी रहती हैं। द्रौपदी जी की भी लाइफ में लगी रही। पति को खोया, बच्चों को खोया, डिप्रेशन की शिकार हुई। इसके बावजूद, सारे अप्स एंड डाउन्स के बावजूद, सारे उतार चढ़ाव के बावजूद उन्होंने अपने लाइफ में एक बैलेंस बनाए रखा और इसी का परिणाम यह है कि एक हाउस वाइफ से राष्ट्रपति तक का सफर इन्होंने तय किया। सबसे पहले तो इस जज्बे को सलाम और इस वीडियो में हम बात करेंगे draupadi murmu जी की। झारखंड स्टेट बनाए जाने के बाद draupadi murmu जी पहली ऐसी राज्यपाल रहीं जिन्होंने अपना पाँच साल का कार्यकाल पूरा किया। प्राइवेट स्कूल से प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद ओडिशा के भुवनेश्वर से रमा देवी महिला कॉलेज में आर्ट्स में ग्रेजुएशन की डिग्री इन्होंने हासिल की। इन्होंने Shri integral education centre Rairangpur से सहायक शिक्षिका के रूप में अपने करियर की शुरुआत की थी। उसके बाद ओडिशा गवर्नमेंट के साथ इन्होंने बिजली और सिंचाई विभाग में काम किया। इन्होंने अपना जीवन गरीबों के उत्थान, समाज सेवा और दलितों, आदिवासियों को सशक्त और मजबूत बनाने के लिए समर्पित कर दिया। पढ़ी लिखी होने के नाते इन्होंने बाकी और भी जिम्मेदारियों को बड़े अच्छे तरीके से निभाया। इनके पॉलिटिकल करियर में एक बड़ा चेंज उस समय आया जब साल 2015 में उन्हें झारखंड का गवर्नर बनाया गया। draupadi murmu जी संथाली आदिवासी समुदाय से ताल्लुक रखती हैं। इनकी शादी श्यामचरण मुर्मू जी से हुई थी। श्यामचरण मुर्मू जी और draupadi murmu जी को तीन संतानें हुईं। इनमें दो बेटे और एक बेटी। लेकिन मुर्मू जी की लाइफ ने शायद कुछ और ही उथल-पुथल सोच रखा था। इन्होंने अपने पति को खोया, दो बेटों की भी मृत्यु हो गई और इसके बाद जो हर महिला के साथ जो होता है, डिप्रेशन की शिकार हो गई। लाइफ में कुछ समझ ही नहीं आ रहा था, लेकिन फिर भी इन्होंने अपने आप को संभाला और सही तरीके से आगे बढ़ाया। अभी परिवार में इनकी एक बेटी है जिनके साथ ये रहती हैं। साल 2016 में draupadi murmu जी ने रांची के कश्यप मेडिकल कॉलेज द्वारा आयोजित किए गए रन ऑफ विजन प्रोग्राम में इन्होंने अपनी आंखें दान करने की घोषणा भी की।
सामाजिक कार्यों से जीवन भर जुड़ी रहीं draupadi murmu जी। इन्हें साल 2007 में उड़ीसा विधानसभा द्वारा उत्कृष्ट विधायक का नीलकंठ पुरस्कार भी दिया गया था। अपने भारतीय इतिहास की अगर बात करें तो draupadi murmu जी 15वीं राष्ट्रपति होंगी और इससे पहले राजेंद्र प्रसाद जी हमारे पहले राष्ट्रपति रहे। दूसरी बारी सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी हमारे राष्ट्रपति रहे। फिर जाकिर हुसैन साहब, वी वी गिरी साहब, फखरुद्दीन अली अहमद साहब, नीलम संजीवा रेड्डी जी, उसके बाद ज्ञानी जैल सिंह, रामास्वामी वेंकटरमन, शंकर दयाल शर्मा जी, के आर नारायणन, एपीजे अब्दुल कलाम, प्रतिभा पाटिल, प्रणब मुखर्जी, रामनाथ कोविंद और इन सब के बाद अब आई बारी draupadi murmu जी की। तो ये थी कुछ बातें अनजानी सी जानी सी हमारी राष्ट्रपति draupadi murmu जी से जुड़ी हुई। आप भी अपने लाइफ में कई बार बहुत परेशान हो जाते होंगे, लगता होगा मैं किसी लायक ही नहीं हूँ, तो इस कहानी से इंस्पिरेशन लीजिए और अपने लाइफ में आगे बढ़िए। Thank you so much.